हेलो नमस्कार, मेरा नाम है अविनाश और आप सभी का हमारे चैनल पे दोस्तों स्वागत है। भाई साहब World Cup हो रहा है, हाँ, और सीट पर जो है इतनी गंदगी आपको देखने को मिलती है। उसके बाद धर्मशाला में जो कुछ भी हुआ है, जिस तरीके का outfield है, इंग्लैंड के कप्तान जोस बटलर प्रेस कॉन्फ्रेंस में आकर ये बोलते हैं कि मैदान जो है वो बुरी तरह से एकदम वहाँ पे आप डाइव नहीं लगा सकते हो, अगर आप लगाए तो आप चोटिल हो सकते हैं। तो BCCI की ये जिम्मेदारी बनती है कि World Cup आप अगर करवा रहे हो तो ठीक से करवा लो भाई। वैसे भी सारे के सारे मैचेज में जो है हाउसफुल तो टिकट तो जा नहीं रहा है, लोग आ रहे हैं दो चार हजार, पांच हजार, छह हजार लोग आ रहे हैं। कैपेसिटी है तीस हजार, चालीस हजार की। नरेंद्र मोदी स्टेडियम में कैपेसिटी है एक लाख तीस हजार की। वहां पे लोग जो है भाड़े पर भी लाया जा रहा है और टोटल जो है चालीस पैंतालीस हजार जो है वहां पे, आ, लोगों को एंट्री करवा रहे हैं, उसमें भी फ्री में टिकटें बांट के। नहीं है तो आप जाके जो है वीडियो निकाल के देख लीजिएगा। लेकिन हम बात कर रहे हैं धर्मशाला की पिच पर। इतने दिनों से आप तैयारी करवा रहे थे, सारे एसोसिएशन, क्रिकेट एसोसिएशन को सारे वेन्यूज के लिए आपने पचास करोड़ रुपए दिया था कि भाई ये लो पचास करोड़ रुपए, आप बहुत अच्छे तरीके से जो है इंतजाम आप करवा दीजिएगा। लेकिन ऐसा गंदा outfield है जहां पे बंदा डाइव लगाने से बचेगा, वो सोचेगा यार मैं डाइव लगाऊं तो मेरा हाथ पैर ना टूट जाए, ना कंधा ना खिसक जाए। तो भाई BCCI जो है पूरे के पूरे World Cup में अपनी फजीहत करवा रहा है और अभी भी मौका है। और ऐसा नहीं है कि धर्मशाला में, धर्मशाला के अलावा हमारे पास वेन्यू नहीं था। इंडिया में मोहाली इतना अच्छा स्टेडियम आप वहां पे करवा दिए होते तो इतनी ज़्यादा बेइज्जती नहीं होती। पाकिस्तान मीडिया लगातार आपको जो है आपकी खिल्लियाँ उड़ा रही है, आपके इंतज़ाम इतना ज़्यादा घटिया हुआ है कि आप जो है पूरी दुनिया के सामने आप एकदम से जो है एक जोक बन गए हैं, जोक बन गए जिस तरीके का इंतजाम हुआ है। मैं खुद गया हुआ था पाकिस्तान और नीदरलैंड का मुकाबला देखने के लिए, सीट इतनी गंदी कि वहां पर आप बैठ तक नहीं सकते हो। उसका भी वीडियो है, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में पोस्ट कर दूंगा। इतनी ज्यादा गंदगी है, उसको आप साफ नहीं करवा रहे हो। धर्मशाला का जो outfield है भाई साहब, उससे बढ़िया तो हमारा पटना का मोइनुल हक स्टेडियम है। हमारा पटना का मोइनुल हक स्टेडियम का outfield है, उससे ज्यादा बढ़िया है। धर्मशाला इतना खूबसूरत मैदान है, इतना खूबसूरत स्टेडियम, वादियों के बीच में, पहाड़ों के बीच में है, और outfield अगर आप जाके देख लें तो भाई वहां पे आप बेइज्जती करवा रहे हो, बहुत ज़्यादा बेइज्जती करवा रहे हो। कल ग्लेन फिलिप्स जो है लखनऊ में थे वो शायद, अगर मैं गलत नहीं हूं तो, प्रेस कॉन्फ्रेंस वो कर रहे थे, वहां पे एड्रेस कर रहे थे, वहां पे बिजली चली गई, मोबाइल की लाइट से जो है उसके बाद वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करवा रहे हैं। ना बिजली आ रही है, ना आपका outfield ठीक हो पा रहा है, और ना सीट आपकी इतनी ज़्यादा अच्छी है। तो भाई साहब इतना पैसा जो कमाए हैं वो कहाँ आप, आप इन्वेस्ट कहाँ कर रहे हो, जरा आप हमें बता दीजिए। ये World Cup हो रहा है या फिर मजाक बना रखा है?
मजाक बन रहा है ना। आप पाकिस्तान के फैंस को वीजा दे रहे हैं, स्टेडियम वैसे ही खाली जा रहा है, पैसा आपको कमाना था तो कम से कम पाकिस्तानी लोग जो हैं उनको वीजा आप दे दिए होते, स्टेडियम खचाखच भरा हुआ होता भाई साहब, स्टेडियम खचाखच, और World Cup का क्रेज होता। World Cup चल रहा है, वाई भी नहीं आ रहा है कि World Cup चल रहा है, लोग अपने अपने कामों में व्यस्त हैं, उनको पता ही नहीं चल रहा है World Cup चल रहा है। खाली इंडिया वाले मैच में हाउसफुल रहता है। तो भाई अगर इंडिया वाले मैचेज में ही आपको हाउसफुल करवाना था तो World Cup कहीं बाहर करवा लेते, बायलैटरल सीरीज करवा लेते, ज़्यादा बेहतर होता तीन चार मैच का। तो फिर World Cup करवाने का क्या फ़ायदा। 2015 में भी World Cup हुआ है ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड में, आप देखिए कोई भी मैच उठा के देख लीजिए कि वहाँ पे जो है इस तरीके से लोग नहीं आए होंगे, आप उठा के देख लीजिए, स्टेडियम खचाखच भरा हुआ रहता था। साल 2019 में इंग्लैंड में World Cup हुआ, स्टेडियम खचाखच भरा हुआ रहता था। इंडिया में हो रहा है, इतना दर्शक ही नहीं आ रहा है, इससे ज़्यादा दर्शक तो रणजी मैच देखने के लिए आ जाते थे, रणजी मैच देखने के लिए आ जाते थे यहाँ पे डोमेस्टिक जो मैचेज होते हैं। लेकिन BCCI भाई अपनी घमंड में चूर है, तो भाई आप करवा ले, आपकी फजीहत तो हो रही है दुनिया के सामने, मजाक तो बन रहा है और बनाना भी चाहिए, लोग लोग तो कर ही रहे हैं ना भाई, मीडिया रिपोर्ट्स कर ही रही है। अब जिनमें दम नहीं है वो आपके अगेंस्ट नहीं बोल रहा है, और जिनमें दम है तो वो तो अपनी बात रख रहा है, और इसी तरीके से मैं रखता रहूंगा। इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।